हेलो गाइस, विलकम बैक टु माई चैनल, आयूप आप सब बहुत अच्छी होंगे गाइस, आज में आपके साथ पोहे से बनने वाला एक बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेश्टी एक डिफरेंट तरीके के नास्ति की रेसिपी शियार कर रहे हूँ तो गाइस, ये रेसिपी कैसे बनेगी चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं तो गाइस, इसके लिए सबसे पहले हमें ले लेना है पोहा तो मैंने आप पे ना देल कप पोहा लिया है मतलब दियर कटोरी लिया है अब हमें लेना है एक मिक्सी जाद और इसमें पोवे को आट कर देना है और इसे हमें एकदम महीन हमें ग्रिंड कर लेना है और गैस इसे ना चूरा भी बोलते हैं पोहा चूरा दोनों चीजे इसको बोलते हैं अब चलिए इसको हम ग्रिंट कर लेते हैं तो गैसे देखी इस तरीके का न ग्रिंट करने के बाद एक दम पौडर बन जाए गए देखिए इस तरीके से अब इसे हमें एक बाउल में निकाल लेना है अब इसमें हमें आट कर देना हाप टी स्पून जीरा हाप टी स्पून अजवाइन हाप टी स्पून कुट्टी हुई लाल मिर्च बतलब चिली फ्लैक्स हाप टी स्पून नमक और दो यहाँ पे हरी मिर्च इसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे हाब टीस्पून अद्रा ग्लैसून का पेश्ट अब गईस मैंने यहाँ पे तीन मैस के वे आलू ले लिये हैं अब हमें इसको इसमें आड़ कर देना है मैंने आपे बॉयल की वा आलू लिया तो इसको मैंने अच्छे से मैश कर लिया है अब इसके बाद हम यहाँ पे आड़ कर देंगे धेर सारी धनिया की पत्ती अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है आप गैस ना इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ना हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एट करेंगे जैसे आटा होता ना वैसे हमें इसको लगा लेना है और गैस क्योंकि पोह ना पानी सोकता है इसलिए हमें इसमें पानी डालने के ज़रूरत पड़ेगी तो आप ऐसे पानी डालते जाए पोह पानी सोकता जाएगा धीरे धीरे आप काटा त्यार हो जाएगा और इसे थोड़ा सा टाइट ही रखना है गीला नहीं करना है तो बस इस तरीके से जब आप पानी डालोगे ना जैसे एकदम आटा होता है ना बिल्कुल वैसा हो जाएगा जब आप थोड़ा थोड़ा करके पानी डालोगे तो यह देखी गाईस इस तरीके से यह हो जाएगा अब इसे हमें ना दस मिनट तक सेट होने के लिए रख देना है तो गैस दस मिनट हो चुके हैं अब यह अच्छे से स्वेट हो चुका है अब चलिए इसको हम निकालते और इसका नास्ता बराना शुरू करते हैं है तो सबसे पहले इसको हम लोई में काट लेंगी तो मैंने आपने एक चकला लेले है इधह कि इसको ड्στ कर चाह एंगए, अब पर चकोर करूंगी और बहुत ही आसानी से कट भी हो जाएगा और बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं तो इसको चार पाइट में कर लेंगे यह देखे इस तरीके से अधिके देखने में कितना सुन्दर लग रहे हैं मैं आपको नहीं दिखाती हूं देखिए बिल्कुल भी टूटा भी रही और बहुत ही आसानी से देखे कितना परफेक्ट हमारा बन गया है आप इस तरीके से ना हमें सभी को बना लेना है आप इसे ना आप 2-3 दिन तक फ्रीजर में श्टोर करके रख सकते हैं आपका जब भी खाने कमन करें आप तुरत ये नास्ता निकालो और इसे फ्राइए करकर खालो तो आप इसे 2-3 दिन तक श्टोर भी कर सकते हो अब मैं आपको नहीं दूसरा भी दिखाते हूं देखिए मैंने इ ये नास्ता बहुत ही पसंद आएगा ये बहुत ही क्रिस्पी नास्ता होता है ये देखे गाइस मैंने सारे नास्ते को तयार कर लिया है अब चलिए इसे हम फ्राई करते हैं तो मैंने आपे तेल को गर्म कर लिया है अब एक करके इसको हमें इसमें आड़ करना है उसे अच्छ में फैलेगा एकदम पर्फेक्ट आपका इनास्ता रैडी हो जाएगा तो जब आपको कोई भी नास्ता बनाने में समझ मिं नहीं आ रहा हो कि हम क्या बनाएं तो आप जट पर यह नास्ता बहुत इसल्दी बना सकते हो और यह चाय के साथ तो बहुत टेश्टी लगता और यह देखिए बहुत यह अच्छे से गोल्डेन हो चुका है अब हमें इसको निकाल लेना है गर्फेक्ट हमारा नास्ता रेडी हो चुका है यह देखिए जब इतना कलर आ जाया ना आपको इसको निकाल लेना और यह बहुत ही क्रिस्पी हो गया है और देखिए देखने मे बच्चों का तो फेबरेट हो जाएगा उन्हें ये नास्ता बहुत पसंद आएगा तो बस गैस अब इसे भी हमें फ्राई कर लेना है अब इसको भी हमें निकाल ले नहीं देखे ये भी गोल्डन फ्राई हो चुका है तो गैस हमारा टेश्टी एन क्रिस्पी नास्ता रेडी हो गया है इसी बात पर अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब रेकिए तो जब भी आपको कुछ अलग नास्ता खाने कम बन कर और बहुत कम समय में बने वाला नास्ता आपको चाहिए तो आप जब इस ये नास्ता बना सकते हो और फैमरी के साथ इन्जॉय कर सकते हो तो गैस अभी मैं आपको इसकी आवाज भी सुनाओं कि आप देखिए कई कितना क्रिस्पी बना है तो गैस बना है ना बहुत ही क्रिस्पी अभी मैं आपको तोड़ कर भी दिखाऊंगे आप देखें कितना टेश्टी हो कितना क्रिस्पी है तो गाइस आयोब आपको मेरे टेश्टी पोहे की रेसिपी अच्छी लगी होगी अगर रेसिपी पसंद आयो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए